26 अक्टूबर को अयोध्या में दिपोटसफ पर पांच लाग से अधिक दिये चलाई गए थे इस कारिक्रम को यूपी सरकार ने राज मेले का दर्जा दिया काबिनेट ने इस अयोजन के लिए अनुमानित बजट की मन्जूरी दी जिससे कई मीडिया संग्रनों ने 133 करोर रुपए बताया जैसे की NDTV, Times of India, The Indian Express, The Hindu, ABP News, इत्यादी लेकिन यूपी सरकार ने दिपोटसफ के लिए 133 करोर रुपए नहीं बलकि लगभग 1.33 करोर रुपए या 133 लाख रुपए की मन्जूरी दी थी यूपी सरकार ने 22 अक्टोबर को प्रकाशित अपनी प्रेस रिलीज में अनुमानित बजट रखा है जिसके मुताबिक वर्ष 2019 में आयोजन पर लगभग 132.70 लाख रुपए की व्याय का अनुमान है इस मेले के आयोजन पर होने वाले व्यायभार का वहन शासन द्वारा धनराशी की उपलब्धता की आधार पर किया जाएगा इस प्रकार मीडिया संग्टनों ने 1.33 करोर रुपए की जगा 133 करोर रुपए का गलत आखड़ा प्रकाशित किया धन्यवाद भ्रकार प्रकार विडायभाव